नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ग्यान गंगा चैनल पर हिंदू पंचान के नुसार प्रतेगवर्ष मार्ग शीश्मा के किष्ण पक्ष की अश्टमी के दिन काल भहरो जैन्ती मनाई जाती है इसे काल अश्टमी के नाम से भी जाना जाता है काल भहरो जैन्ती के दिन भगवान महादेव के रोद्र और उग्र अवतार काल भहरो की पूजा अर्शना करने का विधान है मानता है कि भगवान काल फैरोग की पुझा अर्शना करने से पुरी शक्तियों से छुटकारा मिलता है आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि साल 2024 में काल फैरोग जैनती कप है देनवादे नांग क्या रहेंगी अश्ट्यमी की तिति क्या रहेंगी पुझा का समय क्या है पुझा की विधी क्या है और चंदरोदय का समय क्या रहेगा तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को लेकिन वीडियो शुकरने से पहले अगर आप में ये चैनल पर नए हैं और अभी तर आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी प्रत एवं तैवारों की तिथियों की जानकारी प्राप करने के लिए आज ही मेरे च कर इसना नादी से निवरित हो जाना चाहिए उसके पर श्वक्ष वस्तधारन करें और व्रत का संकर्पले भगवान शिव के गड़ और माता पार्वती के अनुचर माने गये हैं इसलिए इस दिन भगवान शिव के साथ मादुर्गा की भी पूझा अर्जना करने का विधा करें काल भैरो जैनती की कथा को पढ़े या सुने भगवान काल भैरो की आर्थी करें आप चाहें तो काल भैरो आश्टक का पार्ट भी कर सकते हैं इस दिन काले कुत्ते को मीठी रोटी और गुड के पुवे खिलाना पे हश्यों माना गया है भगवान काल भैरो की पूझा 41 मिनट से 12 बच कर 34 मिनट तक चंद्रुदय का समय रहेगा रात की 11 बच कर 41 मिनट पर अश्मी तिथी का आरंभोका 22 नवंबर की शाम 6 बच कर 7 मिनट पर समापती होगी 23 नवंबर की शाम 7 बच कर 56 मिनट पर मेरे वीडियो में अंद तक बने रहने के लिए आपका बहुत द devi परिपन खिए नञाट